भारती रेल लंबी और छोटी दूरियों को तै करने का आराम दायक और आसान जरिया लाखों की संख्या में दैनिक आधार पर लोग करते हैं इसका इस्तिमाल और उसमें बड़ी संख्या में बुज़ुर्ग भी होते हैं शामली उमर दराज लोगों की यात्रा को सुगम बनाने के लिए भारती रेलवे की तरफ से कई सुविधाएं बहाल की गई है देश के अधिकांश रेलवे स्टेशनों पर लगाए गए हैं एसकेलेटर और लिफ्ट बुज़ुर्गों को सीडियों को चड़ने में होने बाली परिशानियों से राहत पहुचाने में भारती रेलवे ने एसकेलेटर और लिफ्ट लगाए हैं जिन बुजर्गों को एसकेलेटर का इस्तेमाल करने में परिशानी होती है, उनके लिए लिफ्ट की सुविधा भी है मौजूद बुज़ुर्गों को रेलवे स्टेशनों पर सामान के साथ एक जगा से दूसरी जगा जाने में परशानी ना हो इसके लिए बैटरी गाड़ी की सुविधा बहाल की गई है इस मिशुल्क सुविधा का लाब बड़ी संख्या में बुज़ुर्ग उठा रहे हैं ट्रेन में भुज़ुर्गों के लिए बहाल सुविधाएं भुज़ुर्गों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए उनके लिए आम ट्रेनों के अलाबा लोकल ट्रेनों में भी सीटें आरक्षित की गई है नीचे की सीटों को उनके लिए किया गया है आरक्षत ताके उनको कोई परिशानी नहो आरक्षत सीटों की संख्या इस वक्त अलग-अलग ट्रेनों के स्लीपर क्लास AC 3 टीर, AC 2 टीर में सीनियर सिटिजन सहित महिलाओं के लिए आरक्षत सीटें 13 से 15 कर दी गई है राजधानी दुरंतो सहित पूरी तरह से वतानुकूलिक एक्स्प्रेस्ट फेनों में साथ सीटें आरक्षत की गई है टिकट कराय में दी जा रही है चूट 60 साल और उससे जादा उमर के लोगों को टिकट में 40 प्रतिशत की चूट मिलती है जबके 58 साल की महिलाएं अगर रेल में यातरा करती है तो उन्हें टिकट में 50 प्रतिशत की चूट उपलब्द है ये चूट उन्हें राजधानी सहित, शतावती और दुरंतो जैसी ट्रेनों में भी उपलब्द है भारती रेलवे अपने इस वादे पर अमल कर नहीं है कि उसका उद्देश सर्फ यातरियों को एक जगा से दूसरी जगा तक पहुचाना भर नहीं है बलके उनकी सुविधाओं का ख्याल रखना भी उसकी पहली और बड़ी प्रत्मिताओं में से एक है रेलवे स्टेशन्स की बदर रही तस्वीर और वहाँ पर उपलब्द सुविधाएं भारती रेलवे की सफलता की कहानी बया करती है